मोवी की सुरुवात में हम डॉक्टर स्ट्रेंज को एक खतरनाक क्रियेचर से लड़ते हुए देखते हैं उसके साथ एक लड़की भी होती है और उसी को वो उस मॉंस्टर से बचाने की कोसिस कर रहा होता है पर उस मॉंस्टर के आगे स्ट्रेंज की पावर कमजूर पढ़ र कहता है कि मल्टी वर्ष को बचाने के लिए उसे उसकी कुर्बानी देनी होगी पर तभी वो मॉंस्टर स्ट्रेंज को पकड़ कर उपर उठा देता है और उसे मार कर वही नीचे पटक देता है उसके बाद वो मॉंस्टर उस लड़की को पकड़ कर उसके पावर को छीनने पर उस लड़की की पावर के वज़ा से वहां मल्टि वर्सेस पोर्टल खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उस मॉंस्टर पे हमला करके उस लड़की को उस पोर्टल के अंदर भीज देता है पर ये सारा कुछ अस्ट्रेंज का सिर्फ एक सपना था वो उटकर तयार होने लगता है और अपनी एक्स गर्लफेंड क्रिश्टीन की साधी में पहुँचता है वहाँ वो क्रिश्टीन से कहता है कि वो सौरी फील कर रहा है क्योंकि उसने उसकी केयर नहीं की पर वो इस बात से खुस है कि उसे वो मिल गया जिसके साथ वो खुसी से रह सकती है तभी बाहर सहर में किसी का हमला होता है और अस्ट्रेंज सहर को बचाने के लिए जाता है वहाँ एक बड़ा सा ऑक्टोपस एक बस को उठाय हुए था जिसमें एक लड़की थी अस्ट्रेंज उस लड़की को उस बस से बाहर निकालता है और उस अक्टोपस से लड़ने लगता है अस्ट्रेंज उस लड़की को देखकर कहता है कि साथ वो उससे पहले भी मिल चुका है ये वही लड़की थी जिसे उसने कल्स अपने में देखा था तबी वो ओक्टोपस अस्ट्रेंज को पकड़ कर पास के बिल्लिंग में फेक दिता है जहां वो बेहोस हो जाता है वो फिर से उस लड़की को पकड़ लेता है तबी वहाँ वॉंग आकर उसे उससे बचाता है और उस मौस्टर से लड़ने लगता है पर बहुत जल्द वो वॉंग को भी अपने टैंटिकल्स में जख़ लेता है और दुबारा उस लड़की के पीछे जाता है पर अस्ट्रेंज का कोट उसे इस बार उससे बचा लेता है और तब तक अस्ट्रेंज भी वापस आ जाता है और Wonk को उससे छुडाता है वो दोनों मिलकर अब उसका मुकाबला करने लगते हैं पर वो दोनों उसके आगे कमजोर पढ़ रहे थे इस बार उसने Strange को अपने Tentacles में जकड लिया था जिसकी वज़े से वो कुछ नहीं कर पा रहा था तब ये Strange का कोट उरता हूँ आता है और Octopus की आँख को ढख लेता है अ Strange तुरंत वहाँ एक पोल की मदद से उस Octopus की आँख बाहर निकाल देता है जिसकी वज़े से वो वहीं मारा जाता है उसके बाद Strange उस लड़की से पूछता है कि वो कौन है और उसने उसे अपने सपने में कैसे देखा वो लड़की उसे बताती है कि वो उसका सपना नहीं बलकी एक दूसरा Universe था जिसमें उसका ही एक अलग Virgin उसके साथ एक Monster से उसे बचा रहा था वो उसे बताती है कि वो Octopus उसे Kidnap करना चाह रहा था क्योंकि कुछ demons हैं जो उसके powers को छीनना चाते हैं वो बताती है कि उसके पास किसी भी universe में travel करने की power है पर वो उस power को control नहीं कर सकती है जब भी उसे कभी डर लगता है तब वो power अपने आप activate होने लगती है और multiverse के portal खुलने लगते हैं अस्ट्रेंज उससे पूछता है कि कोई तो रास्ता होगा उन demons को हराने का वो कहती है कि एक book है book of visanti जिसकी मदद से वो demons को हरा सकते हैं वों कहता है उस book तक पहुँचना लगबग नामूमकिन है पर वो लड़की कहती है कि वो अस्ट्रेंज के साथ उस book तक लगबग पहुच चुकी थी पर demons ने आके उन्हें रोक दिया और वो यहाँ इस universe में आ गई अस्ट्रेंज कहता है कि यह real नहीं हो सकता क्योंकि यह सिर्फ उसका एक सपना था वो लड़की उसे पुरूफ के तोर पे दूसरे यूनिवर्श के अस्ट्रेंज की लास को दिखाती है जो उसके साथ यहाँ आ गई थी यह देखकर अस्ट्रेंज और वोंग को भी अब उस लड़की पे भरोसा हो जाता है कि वो जो कह रही हो वो बिल्कुल सही है अस्ट्रेंज वोंग से कहता है कि इस लड़की की जान पे बहुत खत्रा है उन्हें इसे सेफ रखना होगा वोंग उस लड़की से उसका नाम पूचता है वो अपना नाम उन्हें अमेरिका चैविस बताती है वांग उसे उनके साथ कमरताज चलने को कहता है क्योंकि वहाँ वो सेफ रहेगी वो अश्ट्रेंज की लास को वही दफना देते हैं आगे हम वांडा को देखते हैं जो अपने दोनों बच्चों के साथ घर पे इंज्वाई कर रही होती है पर ये सब उसका सिर्फ एक सपना था जिसे वो वास्तविक्ता में बदलना चाहती थी वो अपने गार्डेन में फूल तोड रही होती है तब ही उससे मिलने अश्ट्रेंज आता है वो उससे मल्टिवर्स के बारे में पता करने आया था वो उसे बताता है कि उसके पास एक लड़की आई है किसी दूसरे यूनिवर्स से और कुछ डेमन्स उसके पीछे पड़े हुए है जो उसके पावर्स को हासिल करना चाहते है वो लोग उसे कमरताज लेके आये हैं ताकि वो फिलाल सेफ रह सके अस्ट्रेंज वोन्डा से कमरता जाकर एक बार उस लड़की से मिल लेने को कहता है वोन्डा उससे कहती है कि तुम अमेरिका को यहां उसके पास क्यों लेकर नहीं आ जाते वो उसके साथ सेफ भी रहेगी पर अस्ट्रेंज सोच में पढ़ जाता है क्योंकि अभी तक उसने वन्डा को उस लड़की का नाम नहीं बताया था पर उसे पहले से उसका नाम पता था पर तब वन्डा उसके सामने से सारा इल्यूजन हटा देती है वन्डा अब असकालेट विच बन चुकी थी अश्ट्रेंज देखता है उसने डार्क होल्ड बुक को खोल लिया था जिसकी वज़ा से उसकी सक्तियां उसी पहावी हो गई थी वन्डा उससे कहती है कि इस बुक की मदद से उसके पास वो सब वापास आ सकती है जो कभी उसका हुआ करता था वो कहती है कि वो इस यूनिवर्स को छोड़ देगी और वहाँ चली जाएगी जहाँ वो अपने बच्चों के साथ रह सकती है इस पर अस्ट्रेंज कहता है कि उसके बच्चे कभी रियल नहीं थे उसने उन्हें अपनी मैजिक से बनाया था और अगर वो ऐसा करती है तो ये नेचर के लौग का उलंगन होगा और अगर उसने चैविस से उसका पावर छीन लिया तो वो जिन्दा नहीं रह पाएगी वंड़ा उससे कहती है कि तुम्हें नहीं लगता तुम्हारे मुँसे ये नेचर के लौग के उलंगन वाली बात सही नहीं लगती क्योंकि उसने भी तो वही किया था था इन उसको टाइम स्टोन देकर तुम नियम को तोड़कर हीरो बन जाते हो और अगर वो ऐसा करे तो वो उसके लिए दुस्मन बन जाती है वो कहते है कि आज सूरस डूबने के पहले वो लोग चाविज को सांती से उसके हवाले कर दे और उसके बाद वो उसे कभी नहीं दिखेगी अश्टीज कहता है कि क्या होगा अगर वो ऐसा नहीं करते वो कहते है कि फिर उसे लेने वांडा नहीं बलकि असकालेट वीच आएगी अस्ट्रेंज कमर ताज जाकर वांग को सारी बात बताता है अस्ट्रेंज सबसे कहता है कि अगर सकालेट वीच को चैविस की पावर मिल गई तो वो पूरे मल्टिवर्स को गुलाम बना देगी वांग अपने सारे आदमियों को उसे रोकने के लिए तयार होने को कहता है सारे लोग कमर ताज की फाज़त के लिए अपने अपनी पोजीसन ले लेते हैं और तभी कुछ दिर्बाद पूरे कमर ताज के आसपास काला धुआ उठने लगता है और वांड़ा उनके सामने आती है अस्ट्रेंज जाकर उससे बात करता है और उसे ये सब रोकने को कहता है पर वो नहीं मानती है और अस्ट्रेंज को अपने रास्ते से हट जाने को कहती है क्योंकि वो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती है वो अस्ट्रेंज पे हामला करती है पर उसके आगे कमरताज के लोगों ने एक मजबूत सिल्ड बना दिया था जिस पे वांडा का कोई पावर काम नहीं करता है वो कमरताज पे भी हमला करती है पर हर जगा उन लोगों ने सिल्ड बनाई हुई थी वांडा अपनी दूसरी चाल चलती है वो वांडा एक आदमी के दिमाग में जाती है और उसे वहां से भागने को कहती है जिसकी वज़ा से उनका सिल्ड तूट जाता है और उसके बाद वांडा वहां पे हमला करती है कुछ देर तक वो सब वांडा के वार को जहिलती है पर बहुत जल्द वो सब उसके आगे हार जाते है वो वहां सब कुछ तबाह कर देती है पर तब तक अस्ट्रेंज उस लड़की को बचाने के लिए उसे वहां से कहीं और छुपा देता है और खुद जाकर वांडा के सामने खड़ा हो जाता है वो वांडा को मिरर इल्यूजन में फसा देता है जहां उसके पावर्स भी काम नहीं कर रहे थे पर वो अपने रिफलेक्शन के थुरू उन तक पहुँचने की कोसिस करने लगती है अस्ट्रेंज और वांग जल्दी से वहां के सारे रिफलेक्शन वाली चीजों को ढखने लगते है पर किसी तरह वांडा उन तक पहुँचने में सफल रहती है वो उन सब से कहती है कि चाहे वो कितनी भी कोसिस कर ले वो उसे उसके बच्चों के पास जाने से रोक नहीं सकते वांडा उन सब को बहुत सारे उनिवर्सेस दिखाने लगती है जहां वांडा अपने बच्चों के साथ रह रही है अस्ट्रेंज कहता है कि जिस यूनिवर्स में तुम जाओगे वहां के वांडा का क्या होगा क्या वो उसे उसके बच्चों के साथ रहने देगी और अस्ट्रेंज वांडा पे हमला कर देता है पर उसके पावर वांडा के सामने कुछ भी नहीं थे वो अस्ट्रेंज को दूर फेक देती है वॉंग को भी वो मारकर वहीं बेहोस कर देती है और चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को उससे निकानने लगती है चैविस की डर की वज़ा से वहां किसी और यूनिवर्स का पोर्टल खुलने लगता है और तब है चैविस धक्का देकर चैविस को लेकर उस पोर्टल में कूज जाता है और वो दोनों कई सारे यूनिवर्से को पार करते हुए एक यूनिवर्स के नियू यूर्क सहर में पहुंचते है अस्ट्रेंज चैविस से कहता है कि उन्हें यहां से वापस उनकी यूनिवर्स में जाना होगा पर चैविस कहती है कि वो पोर्टल खोल नहीं सकती क्योंकि उसके पावर पे उसका कंट्रोल नहीं है अस्ट्रेंज उससे कहता है कि उसका दूसरा वर्जन इस यूनिवर्स में जरूर होगा वो सायद उसकी मदद कर सके पर चैविस कहते है कि यहां उसका कोई दूसरा वर्जन नहीं है क्योंकि वो खुद उसी यूनिवर्स की है वो कहते हैं की वो अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जन को ढूंड कर Book of iassenty का पता लगा सकते हैं और सायद उसकी मदद से वो वन्डा को रोक पाए वो दोनों अस्ट्रेंज के दूसरे वर्जिन को ढूंडने निकल जाते हैं वहां रास्ते में उन्हें एक मसीन दिखाई देती है, जो लोगों की पुरानी यादों को वापस दिखाती थी, अस्ट्रेंज उसमें देखता है जब वो क्रिष्टिन के साथ डेट पे गया था, उस दिन क्रिष्टिन ने उसे एक घड़ी गिफ्ट किया था, ये देखकर वो किसी और में, अस्ट्रेंज उसे कहता है कि एक दिन वो जरूर अपनी मॉम से मिल पाएगी, वो दोनों बात करते हुए अस्ट्रेंज के घर के पास पहुँच जाते हैं, उन्हें वहां डॉक्टर अस्ट्रेंज के स्टैचू दिखाई देती है, जिस पे लिखा होता है कि व पॉंडर ने डार्क होल्ड की पावर को हासिल कर लिया है, इसलिए उसे रोकने के लिए उन्हें उसकी मदद चाहिए, कालमोडो उन्हें बताता है कि उनके उन्यूवर्स में भी डार्क होल्ड है, जिसकी पावर से कोई भी इंसान अपने कॉंसेस को किसी और उन्यूवर्स ड्रिम वाकिंग कहते हैं अस्ट्रेंज उससे बुक अफ वैसांटी के बारे में पूछता है पर उसे चक्कर आने लगता है कालमोडो ने उसके ड्रिंक्स में कुछ मिलाया था वो दोनों वहीं बेहोस हो जाते हैं इधर असकालेट विच अपने आपको उस यूनिवर्स के खुद की वर्जिन में प्रजेक्ट करने की कोसिस कर रही थी जहां चैविस और डॉक्टर अस्ट्रेंज थे उसने वांग को अपने पास बांध करके रखा हुआ था तभी वांग के पास उसका एक आदमी आता है और अपने चाको से डार्क होल्ड की बुक को लेकर दिश्ट्रॉय कर देता है जिसमें वो खुद भी मारा जाता है वांडा का दूसरे यूनिवर्स से कनिक्सन टूर जाता है वो देखती है कि बुक भी दिश्ट्रॉय हो चुका है वो गुसे में वांग को माने लगती है और उससे डार्क होल्ड की अस्पेल पूछने लगती है क्योंकि वो सौर्सरर सुप्रीम था और उससे इसके बारे में पता था वो कमरताज के लोगों को माने की धमकी देकर उससे वो अस्पेल पूछती है वों उसे बता देता है कि डार्क होल्ड सिर्फ एक कॉपी थी जिसमें वो अस्पेल लिखे हुए थे पर उसका असली पावर वेंडा कॉर में है पर वहां तक आज तक कोई पहुँच नहीं पाया है पर वांडा उससे कहती है कि ऐसा करने वाले वो लोग पहले होंगे इधर अस्ट्रेंज की जब आँख खुलती है तो वो अपने आपको एक ग्लास सेल में पाता है चैविस भी उसके बगल वाली सेल में थी वो देखता है कि वहां क्रिस्टीन है वो उसे बताती है कि वो लोग उसके लैब में रिसर्च परपस के लिए लाए गये हैं क्योंकि व वांडा वांग को लेकर वैंडा कूर पहुँच चुकी थी वहां वो एक टूटे हुए खंडर में पहुँचते हैं वांग बताता है कि यहीं सबसे पहले एक डेमन ने उस पावर को हासिल किया था और फिर बाद में उसे डार्क होल्ड बुक में लिखा गया वांडा वहां कैप्टन कार्टर को दीखते हैं कुछ और भी सूपर हीरोज वां थे जैसे कि ब्लैक बोल्ट मिस मार्बल और फैंटास्टिक फोर के रिड रिचर्ड रिचर्ड अस्टेंज से कहता है कि उसका उनके उन्यूवर्स में आना किसी खत्रे से कम नहीं है क्योंकि उसके पीछे क बहुत बड़ी प्रोब्लम आने वाली है अस्कारलेट विच के रूप में रिचर्ड उसे बताता है कि ड्रीम वाकिंग को लेकर अस्कारलेट विच से उनके लिए ज्यादा खत्रा उसके उन्यूवर्स का डॉक्टर अस्ट्रेंज था वो उनसे कहता है कि क्या वो अस्ट्र की पावर ली और ड्रीम वाकिंग करना सुरू कर दिया पर एक दिन उसने उनसब को बुलाया और कन्फेस किया कि वो ड्रीम वाकिंग कर रहा है और ऐसा करते हुए एक बार उससे गड़बड हो गई और उसकी वज़ह से एक यूनिवर्स के सारे लोग मारे गए और उसे डर है कि उसकी वज़ह से वो दुबारा ऐसी गलती कर सकता है उनसब ने बुक अफ वेसांटी की मदद से थैनों उसको मारा पर उनके सामने अभी भी दूसरा खत्रा मौजूद था डॉक्टर स्ट्रेंज के रूप में इसलिए उनसब ने ब्लैक बॉड की मदद से स्ट्रेंज को खत्म कर दिया इधर वांग वांडा को समझाने की कोसिस कर रहा था कि वो चाकर भी सब कुछ कंट्रोलिंग कर सकती पर वांडा उसे वहां के पहाड से नीचे फेक देती है और अपना पोजेशन सुरू कर देती है वो उस यूनिवर्स की वांडा को पोजेश करके अमेरि को लेने जाए जो वहां मौजूद है और अमेरिका चैविस को किसी भी हालत में उस असकालिड विच से बचा कर रखे वांडा क्रिस्टीन की लैब की तरफ बढ़ रही थी वो उस रूम में पहुंचने ही वाली होती है कि उसके आगे सारे सूपर हीरो उसे रोकने के लिए जाते हैं रिचर्ड वांडा को रुख जाने को कहता है वो कहता है कि ब्लेक बोर्ड उसे सिर्फ अपनी आवाज से खत्म कर सकता है पर ब्लेक बोर्ड का पूरा मुही सील हो चुका था और वो अंदर ही अंदर अपनी आवाज से ही फट कर मर जाता है वो रिचर्ड को भी ए मार्बल सिर्फ अकेले ही बची थी वो अपने पूरी त्याकत के साथ उस पर हमला करती है पर उसकी पावर को भी वांड़ा कुछी देर में खत्म कर देती है और वो दूर जाकर गिरती है वो तुरंत उस पर एक बड़ा सा अस्ट्रैचू गिराकर उसे भी मार देती है अस्ट अब ही एक पंच से 24 उस ग्लास को तोड़ देती है पर तब तक वांड़ा वहां आ चुकी थी तब ही उसे रोकने वहां चाल साता है और उसके दिमाग से अस्कालेट विच को निकानने की कोसिस करने लगता है पर अस्कालेट विच उस पर भी हावी हो जाती है और उसकी गर वांड़ो को वहीं टरनल में दबा कर फसा देता है और वो लोग एक गेट के पास पहुंचते हैं जिसे सिर्फ डॉक्टर अस्टेंज ही खोल सकता था वो उसे खोलने की कोसिस करता है पर उससे वो खुलती नहीं है क्रिश्टिन उसे अस्टेंज के घड़ी देती है जिसकी अपने पावर से बुक और वेसांटी को भी डिस्ट्रॉय कर देती है वो चैविस को पकड़ कर उसकी पावर को निकानने लगती है और फिर से चैविस की डर की वज़े से वहां मल्टी वर्सेस पोर्टल खुल जाते हैं जिसमें वो अस्ट्रेंज और क्रिस्टिन को फेक द क्रिस्टिन और अस्ट्रेंज एक ऐसी यूनिवर्स में पहुंच जाते हैं जहां कई सारी यूनिवर्स आपस में कॉलाइड कर रहे थे वो दोनों उस यूनिवर्स के डॉक्टर अस्ट्रेंज से मिलने जाते हैं क्रिस्टिन को अस्ट्रेंज बाहरी छोड़कर अकेले ही उ वो तो नहीं है और तभी उसकी तीसरी आप खुलती है वो कहता है कि वो उसे डार्क होल्ड बुक यूज करने देगा पर उसके बदले में उसे क्रिष्टीन उसे देना होगा अस्टेंज उस पे हामला काने लगता है और वो दोनों वहाँ एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और डॉक्टर अस्टेंज के एक वार से वहां का अस्टेंज खिलकी को तोड़ता हुआ नीचे जाकर रॉड पे गिर जाता है और वहीं मारा जाता है डार्क होल्ड की बुक अस्टेंज को मिल चुकी थी इधर पहार से गिर कर वौंग भी मरा नहीं था वो एक पत्थर पे जखा हुआ था वो उटकर वापस ऊपर चड़ने की कोसिस करता है जहां वांड़ा चाविस की पावर्स को निकालने की कोसिस कर रही थी अस्टेंज डार्क होल्ड की मदद से देखता है कि वांड़ा अपने मकसद के काफी करीब है और तब अस्टेंज द्रीम वाकिंग करन उने लगता है और उसे वो वेंडर कोर तक पहुंचा दीता है पर तभी बहुत साए डेमन सोल उस पे हमला करने लगते हैं वो डेमन्स कह रहे थे कि डेड बोडी को पोजेस करना माफी के काबिल नहीं है और बहुत सारे डेमन्स उस पे हमला करने लगते हैं क्रिश्टिन उसक पारे डेमन ऐस्परीट की मदद से उड़ता हुए असकालेड विच के पास पहुंचता है वहां के चारों मौस्टर अस्ट्रेंज पहमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं पर नीचे से वांग एक को खीच कर वहां से नीचे गिरा देता है और बाकी तीनों को भी अस्ट्रें की तरह बढ़ता है, चैविस उसे कहती ہے कि वो आप समच चुकी है कि उन्हें उसकी पावर्र क्युं चाहिए और वो अपने अंदर से उसे पावर निकाल लेने को कहती है पर स्टेंज उसे कहता है कि वो उसका पावर्र लेने नहीं आया है, बल्कि वो अस्ट्रेंज पे हमला करके उसे मानने लगती है तभी चैविस आकर उसे एक पंच देती है अब वो अपनी पावर को फील कर सकती थी वो लगतार वांडा को मानने लगती है और एक पोर्टल खोल कर उसे खौलते हुए लावे में गिराने वाली होती है पर वो रुख जात और कहती है कि वो उसके जैसा नहीं बन सकती और उसके सामने उसके दूसरे वर्जन वाला पोर्टल खोल देती है जहां उसके दोनों बच्चे उसे देखकर डरनने लगते हैं वहां उनकी मौम वांडा आती है जिसे वो वहां से दूर फेक देती है और कहती है कि वो उनकी मॉंस्टर नहीं है और वहीं बैटकर रोने लगती है उसकी दूसरी वर्जन वॉंड़ा उसके पास आती है और प्यार से उसके चेहरे पे हाथ फेरती है और तब 24 उस पॉर्टल को बंद कर देती है वॉंड़ा को अपनी गलती का एहसास हो चुका था वॉंड़ा वहां से को खत्म कर दिया था वॉंग और चैविस अश्टेंज को लेने के लिए वहां आ जाते हैं आगे हम देखते हैं कि अमेरिका चैविस भी कमरताज में सीखने की कोसिस कर रही है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्ल सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस्ट बेल इकन